दोस्तों रणबीर कपूर, विकी कौशल, आलिया भट्ट और संजय लीला भंसाली की मूवी लव एंड वार का आ गया है जबरदस्ता तड़कता भड़कता दोस्तों अपडेट। वहीं इसके अलावा थलपति विजय की movie the greatest of all time की एडवांस बुकिंग ने देखते ही देखते छप्पड़ फाड़ की दोस्तों बुकिंग ओवरसीज में कर दी है। साथ ही साथ दोस्तों इसके ओवरसीज के राइट्स होश उड़ा देंगे। हिंदी डबिंग का क्या हाल चाल है। वहीं गाइज इसके अलावा हम लोग रेस 4 के भी दोस्तों अपडेट आपको इस वीडियो में देंगे देंगे। वहीं गाइज इसके अलावा और भी बहुत से अपडेट्स हैं जो कि आपको हमारे आज के इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और गाइज यहाँ पे काफ़ी सारे लोग ये बोल बात बोलते हैं कि आप बड़े-बड़े अपडेट देते हो, छोटे छोड़ देते हो और बहुत से इंपॉर्टेंट अपडेट निकल जाते हैं। तो भाई साहब यहाँ पे हम लोग लेके आए हैं अपना फिल्मी टॉक। जहाँ गाइज यहाँ पे हमारा ये वेरी फर्स्ट एपिसोड है जिसमें हम लोग कई अपडेट्स आपको देंगे, यानी कि कोई भी अपडेट अब से छूटेगा नहीं साला। तो गाइस कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. तो गाइस यहाँ पे मैं कुछ भी बोलूं उससे पहले रणबीर कपूर से ही शुरुआत कर लेते हैं, क्योंकि रणबीर कपूर इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में है Dhoom 4 को लेके। हालांकि ऑफिशियल तो अनाउंसमेंट अभी नहीं हुआ है, लेकिन वो होते ना गाइस शुरुआत के रुझान, उससे पता चल जाता है कि किसकी सरकार आने वाली है। लग तो रहा है कि भाई यहाँ रणबीर कपूर आते हुए दिखाई देंगे। रणबीर कपूर Dhoom 4 में हो या ना हो, लेकिन गाइज यहाँ पे संजय लीला भंसाली के साथ वो एक गजब तरीके की आप लोग कह सकते हो कि लव ट्रायंगल वाली मूवी में दिखाई देंगे, जिसमें होने वाली है उनकी वाइफ भी यानी कि आलिया भट्ट, और यहाँ Vicky Kaushal very versatile actor. यानी कि गाइज यहाँ पे Sanjay Leela Bhansali love and war movie बनाने वाले हैं, आप लोगों को ये बात पता होगा। संजय लीला भंसाली का नाम सुनते हैं तो गाइज यहाँ पे कह सकते हैं कि गूज बम आ जाता है, क्योंकि गाइज वो जिस तरीके का मूवी बनाते हैं, उनके जो डिटेलिंग होती है, उनके जो सेट्स होते हैं वो भव्य होते हैं। तो गाइज ऐसे में यहाँ पे लव एंड वार की काफ़ी चर्चाएं हैं, लेकिन शूटिंग गाइज कब से इसकी शुरू होगी और कितने लंबे समय तक चलेगी और मूवी कब तक आती हुई दिखाई दे सकती है, तो पिंक विला में छपे रिपोर्ट्स के अनुसार दोस्तों यहाँ पे लव एंड वार अक्टूबर में फ्लोर में गाइस चला जाएगा। यानी कि यहाँ पे जो रणबीर कपूर है वो सेट ज्वाइन कर लेंगे और शूटिंग शुरू होगी 10 अक्टूबर से। विकी कौशल भी दोस्तों सेट को ज्वाइन कर लेंगे। आलिया भट्ट की एंट्री होगी नवंबर के लास्ट में या फिर दिसंबर के शुरुआत के हफ्तों में, क्योंकि आलिया भट्ट अल्फा मूवी की दोस्तों शूटिंग में अभी व्यस्त है। नवंबर के एंड तक अल्फा का भी खेल खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे 200 दिनों का, जी हाँ गाइस, 200 दिनों तक का यहाँ आलिया भट्ट और जो विकी कौशल है उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि वो इस मूवी को छोड़ के और कहीं नहीं जाएंगे। मतलब यहाँ पे 200 दिनों तक गाइस शूटिंग चलेगा, यानी कि 2025 के थर्ड क्वार्टर तक। मतलब गाइस यहाँ पे शूटिंग तब चलेगा। अब मूवी की एडिटिंग पोस्ट गाइस यहाँ पे होता है ना पोस्ट प्रोडक्शन का काम, फिर ये मूवी कब तक आएगी तो गाइस आप लोग कुछ 26 का मेरे ख्याल से एंड he समझो या फिर बीच में। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि संजय लीला भंसाली एक गजब तरीके के दोस्तों वार स्टोरी लिख रहे हैं जिसमें लव ट्रायंगल दिखाया जाएगा। देखते हैं कि गाइस यहाँ पे रणबीर कपूर का कैरेक्टर कैसा होगा। बताया तो जा रहा है कि यहाँ पे उनका जो कैरेक्टर है वो डार्क शेड्स वाला, शेड्स वाला होगा, जैसे कि एनिमल में था। अब देखते हैं कि गाइस यहाँ पे हमें इनकी जोड़ी कैसी लगती है देखने में।
वहीं गाइस यहाँ पे आ, कुछ लोगों को डर भी है कि भाई संजय लीला भंसाली के साथ उनकी पहली मूवी आई थी वो चली नहीं थी, अब क्या ये अनलकी ना हो, वो तो दूर की बातें हैं। लेकिन उससे पहले रणबीर कपूर आपको कई मूवीज़ ला के दे सकते हैं। रामायण की भी गाइस कह सकते हैं कि शूटिंग उसी बीच होगी, इसलिए रणबीर कपूर को दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कि 200 दिनों के लिए गाइस फिक्स नहीं किया गया है, वो इधर उधर की काम कर सकते हैं। अभी गाइस यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट है थलपति विजय से रिलेटेड। देखो भाई आप लोगों को पता होगा कि मूवी रिलीज होने वाली है सितंबर के शुरुआत के हफ्ते में, 5 सितंबर में भी शायद। तो गाइस यहाँ पे एडवांस खुलेगा और धमाका होगा, क्योंकि अगर हम लोग दोस्तों यहाँ पे बात करें इसके जो गाइस ओवर्स इसके राइट्स हैं वो गजब तरीके के दोस्तों बिके हैं। मतलब यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों तिरपन करोड़, जी हाँ तिरपन करोड़ में सिर्फ ओवर्स इसके दोस्तों इसके राइट्स खरीदे बिके हैं, जो कि अपने आप में दोस्तों एक बहुत ही बड़ा अमाउंट है। हालांकि लियो का 68 करोड़ में दोस्तों बिका था, उससे ये थोड़ा पीछे रह गई, लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, इतना भी आया क्या खूब आया। बाकी दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें तो इस मूवी की जो एडवांस बुकिंग है उसको यूएसए और यूके में दोस्तों खोल दिया गया है। अगर हम लोग रिपोर्ट्स की माने तो कुछ 5000 से ज़्यादा टिकट तो यूके में दोस्तों इसके सोल्ड आउट हो गए। लास्ट टाइम लियो ने भी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके की गाइस तबाही मचाई थी। और अगर हम लोग दोस्तों यूएसए की बात करते हैं तो यहाँ पे भी 5000 से ज़्यादा गाइस टिकट सोल्ड आउट करने की खबरें आ रही हैं। कुछ रिपोर्ट्स कह रहे हैं कि यहाँ पे एडवांस बुकिंग 2 लाख यूएस डॉलर से भी दोस्तों ज़्यादा हो चुका है। अब देखते हैं कि प्रॉपर हमारे पास रिपोर्ट्स कब तक आते हैं, लेकिन इतना ज़रूर है कि दी गॉट लाइफ की एडवांस बुकिंग दोस्तों कह सकते हैं कि लियो से आप लोग अगर सोच रहे हो कि कम होगा तो नहीं। हालांकि ट्रोल का सामना काफ़ी करना पड़ रहा है इसके ट्रेलर को और साथ ही हिंदी वाले वर्जन को, क्योंकि हिंदी की डबिंग इसकी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वाहियात थी। यहाँ पे हमने इसके ऊपर बात भी की थी। लेकिन दोस्तों हमने देखा कि कैसे जो संकेत म्हात्रे हैं उनका नाम लिया गया था, फैंस भी बोल रहे थे संकेत म्हात्रे को लाओ, तो मेकर्स ने दोस्तों पूरी डबिंग को चेंज किया, ऐसी खबरें आ रही थी संकेत म्हात्रे ने दोस्तों इसकी डबिंग की। अब सबसे बड़ी गाइज यहाँ पे खबर ये है क्या जो एडवांस खुला है वहाँ पे बाहर विदेश में इसकी हिंदी डबिंग जो है नए वर्जन वाली होगी या नहीं, लेकिन यहाँ नॉर्थ इंडिया में दोस्तों इसकी नई डबिंग तो हमें चाहिए ही चाहिए, तभी बात बन पाएगी, नहीं तो वो डबिंग बहुत ही बहुत ज़्यादा बेकार थी, वाहियात थी। लेकिन इतना तय है कि गाइज इस मूवी को अच्छे खासे शोज़ मिलने वाले हैं हिंदी वर्जन में। तो गाइज दी गॉड प्ला यहाँ पे जो मूवी है the greatest of all time, कह सकते हैं कि फिलहाल काफ़ी सुर्खियाँ दोस्तों बट बटोर रही है और ऐसी कोई बहुत अच्छी खासी मूवी बॉलीवुड की दोस्तों उस वक्त नहीं है जो कि टक्कर दे इसे। हालांकि मेरे ख्याल से इमरजेंसी भी दोस्तों साथ ही रिलीज़ हो रही है। बाकी दोस्तों इसी के साथ हम लोग एक और मूवी का आपको अपडेट दे देते हैं, नाम आ ही गया है मुंह में, और वो है none other than Kangana Ranaut की इमरजेंसी। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि काफ़ी ये जो मूवी है मतलब गाइस कंट्रोवर्शियल टॉपिक के ऊपर है, इंदिरा गांधी के ऊपर है, उसमें कई चीज़ें गाइस दिखाया जाएगा। और इसी से रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे एक कंट्रोवर्सी हो गई है और सिख कम्युनिटी ने दोस्तों यहाँ पे इस मूवी को बैन करने की मांग की है। अब इस मूवी में क्या उन्नीस सौ चौरासी के दंगों के बारे में कुछ दिखाया गया है, कुछ बताया गया है? लग तो रहा है कि गाइस इसी वजह से ये बैन की मांग की है। बाकी गाइस कांग्रेस के भी कई लोग इस मूवी के बैन के ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन गाइस यहाँ पे जो कंगना रनौत है वो कह रही है कि उन्होंने इस रोल को काफ़ी शिद्दत से किया है। अब देखते हैं कि गाइस यहाँ पे इस मूवी में हमें कितनी सच्चाई देखने को मिलेगी। इमरजेंसी इंडिया का एक गाइस आप लोग कह सकते हो कि एक काला धब्बा है जो कि यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में दोस्तों लगाया गया था इंदिरा गांधी द्वारा। अब उसके आगे और पीछे के गाइस जो ड्रामा हुआ था वो सब चीज़ें आपको इस मूवी में देखने को मिलेगी। क्या आप लोग इस मूवी के लिए एक्साइटेड हो? कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी गाइस इसके अलावा हम लोग रेस फोर में आ जाते हैं। भाई साहब रेस फोर फाइनली गाइस यहाँ पर सलमान खान के फैंस पहली बार खुश हुए होंगे कि वो किसी मूवी से हटे हैं या फिर या उस फ्रेंचाइजी में वो है ही नहीं। तो गाइस देखो जिस रेस से सैफ अली खान को निकालने की बात की जा रही थी उसका असली सिकंदर गाइस सैफ अली खान ही निकले, क्योंकि गाइस सलमान खान की वो मूवी उतनी चली नहीं। हालांकि कमर्शियल सक्सेस जरूर दिलवा दिया, लेकिन क्रिटिक्स ने दोस्तों बहुत ज़्यादा ट्रोल किया था, मतलब लोगों ने बहुत ट्रोल किया था। और कहीं ना कहीं दोस्तों लौट के बुद्धू घर को आए, ऐसा कोई था ना गाइस कहावत, तो वही चीज़ हुआ यहाँ पे। जो रमेश तौरानी है वो गाइस इस मूवी को सैफ अली खान के पास लेके गए और उन्होंने गाइस कह सकते हैं कि दिल खोल के इस, आ, उनका स्वागत किया और वो इस मूवी को करेंगे। लेकिन गाइस अब और कौन कौन से करेक्टर होंगे, क्योंकि हमें पता है कि भाई यहाँ ये मल्टी स्टारर वाली मूवी है। अक्षय खन्ना हमें रेस टू में देखने को मिले थे और अनिल कपूर भी थे। अनिल कपूर तो दोस्तों इस मूवी में होंगे ही होंगे। अब यहाँ पे तो एक और जो नाम आ रहा है सामने वो नन अदर देन दोस्तों आ रहा है सिद्धार्थ मल्होत्रा का। जी हाँ गाइस, सिद्धार्थ मल्होत्रा का दोस्तों यहाँ पे नाम सामने आ रहा है। बताया जा रहा है कि स्क्रिप्ट इसकी जल्दी लॉक हो जाएगी और ये मूवी 2025 के ही शुरुआत के हफ्तों में ही कह सकते हैं कि फ्लोर में गाइस शुरू हो जाएगी, यानी कि शूटिंग इसकी स्टार्ट हो जाएगी। अब देखते हैं कि फीमेल स्टार्स कौन होते हैं रेस फोर में। वही गाइस यहाँ पे हम लोग आपको कुछ और एडिशनल अपडेट दे देते हैं जो कि अभी इंटरनेट में दोस्तों काफ़ी घूम रहा है, और वो है none other than Arshad Warsi और प्रभास का कंट्रोवर्सी। मुझे एक बात समझ नहीं आ रहा गाइस, यहाँ पे नेगेटिव चीज़ में लोग आखिर इतना इंटरेस्ट क्यों दिखाते हैं। भाई साहब यहाँ प्रभास लुक लाइक अ जोकर, ये जो बात गाइस उन्होंने कही थी इसके लिए उनको माफ़ी मेरे ख्याल से ज़रूर मांगनी चाहिए। लेकिन उनके इस कमेंट में एक और भद्दा कमेंट किया था नन अदर देन नानी ने। जी गाइस वही नानी जिन्होंने कह सकते हैं कि दोस्तों बॉलीवुड और साउथ को मिटाने की बात की, उधर फिल्म इंडस्ट्री को एक करने की बात की थी। उन्होंने ये बात कही कि यहाँ प्रभास के बारे में बोल के इन्होंने जितनी पब्लिसिटी की है, जितना ये पॉपुलर हुए, उतना उन्हें अपनी मूवीज से पॉपुलैरिटी नहीं मिली जितना एक कमेंट करने से मिल गया है।
तो गाइज़ यहाँ पे आ, कुछ लोग बोलेंगे कि यार नानी को कौन जानता है, Arshad Warsi तो को, को तो सब जानते हैं, ऐसा भी तो इंसान बोल सकता है। लेकिन गाइस यहाँ पे फिर बाद में नानी ने भी कह सकते हैं कि दोस्तों अपने उस कमेंट को बोला कि ये आ, मैंने गलत बोला। Arshad Warsi एक बहुत ग्रेट एक्टर हैं, बहुत पॉपुलर एक्टर हैं और हकीकत में दोस्तों लगे रहो मुन्ना भाई हो या फिर जॉली एलएलबी या फिर दोस्तों गोलमाल सीरीज़ या फिर और भी कई ऐसी मूवीज़ जो भले ही उनके लीड रोल वाली मूवी नहीं थी, लेकिन गाइज उन्होंने कह सकते हैं कि सामने से लाइमलाइट चुराया। तो Arshad Warsi एक ग्रेट एक्टर हैं, लेकिन उनका प्रभास के लिए ये बोला गया शब्द मे भी मेरे ख्याल से दोस्तों ख़राब था। उनको उनके उस करेक्टर को क्रिटिसाइज़ करने का हक है, प्रभास को नहीं। तो गाइज़ ये कुछ हमारे आज का FILMY Talk का दोस्तों कुछ अपडेट्स थे। हो सकता है कि दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ अपडेट्स मिसिंग हो आ, मिले हों, लेकिन यहाँ पे हम लोग अभी शुरुआत करेंगे और आपको धीरे धीरे सारे अपडेट छोटे हों या फिर हों बड़े सब देंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।